स्टूडियो तीखने के स्टिरेज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूं और आज की वीडियो है स्टूडियो की आए देखते हैं कि स्टूडियो में किस प्रकार से हम कारे कर सकते हैं तो यहां पर मैंने माइक्रोसफ्ट स्टूडियो 2019 दाउनलोड कर रखा है आप भी कम्यूनिटी एडिशन लोड कर सकते हैं और यह तरीके से ओपन होगा और ओपन होने के बाद इसको कनेक्ट करना होता है तो यह ध्यान रखिएगा कि जब भी इसको चलाइए तो आपको इंटरनेट से कनेक्ट रहना होगा यह चीज़ आपको सबसे पहले बनाना होता है जैसे कि Microsoft Access में भी करते हैं तो यहां पर डेटाबेस का नाम क्या देना है जैसे यहां पर स्कूल डी कर देते हैं स्कूल डी यानि स्कूल का डेटाबेस ठीक है अब यहां पर देखेंत है कि अल्रडडी जो है औल्रडी इक्जिस्क है तो हम क्या करेंगे यहां चेंज कर देंगे इससे Hoje कोर्त पेप master और बिक domains your assignments च्रौन को ऑ्ऊब्स करेंगे तो सारी database लिएक्र हों up में निडिड कर किसी इस सीधा सीधा यह दिलीट हो जाताए फिक है यहाँस के डिलिट की यह सीधा ही अ वापीस तो चलते है है कहां टीटाबीश पर जाएंगे rein click करेंगे और new database को जाएंगे अब हम यहांपर करतेते हैं ssonol cooldown找 samaráً आप बन गया है है आफ हम को इसके अंदर टेबल से बनानी होंगी, तो यहां पर right click करके आप query चाहे तो लिख सकते हैं, ठीक है, यहां पर देखे यहां पर query लिखने के लिए और double click करेंगे तो यह इस तरीके से भी open हो जाएगा, तो हम यह आसान वाला method यूज करते हो और यहां पर देखे यह plus का निशान बना हुगा है, तो यहां पर click करेंगे, तो आप इसको expand कर सकते हैं, यह इस तरीके से दिखेगा, और right click करेंगे तो यहां पर new पर जाके और table बना सकते हैं, तो यह table पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो scenario कुछ इस तरीके का हो जाएगा, जैसे कि आपको Microsoft Access में दिखता है, लगबग वैसा ही यहां पर भी देखना शुरू हो जाएगा, आप सबसे पहले क्या करना है, यहां पर जो भी हम database बना रहे हैं, जैसे मालेजिए student का roll number होगा, तो यहां roll number कर दिया, और इसका data type यहां पर मिल जाता है, और देखिए यह बहुत सारे data type आपको, Microsoft Access से अलग आपको यहां पर number integer में ही होगा, और यहां पर null value को allow नहीं करना है, ठीक है, यहां पर untick कर दिया है, allow null तिक रहेगा, तो आप null छोड़ सकते हैं, यानि खाली छोड़ सकते हैं इस जगह को, और अगर allow null पर tick कर देंगे, तो मतलब जो है, खाली नहीं छोड़ सकते हैं, लेकिन अगर नहीं ट students का जो data type होगा, वो क्या होगा, तो यहां पर इसका end care आप चाहे तो रख सकते हैं, यहां पर देखे यह एक end care नाम का data type आता है, तो आप चाहे तो इसे रख सकते हैं, या कोई और भी data type आप इस्तमाल कर सकते हैं, तो यहां पर देखे यह end care आ रहा है, देख रहे हैं, और यहां पर आएगा subject तो अलग-अलग subject के इसमें marks enter होंगे बच्चों के तो यहां पर आपको data type change करना है और यहां पर क्या रखना है आपको आप यहां पर integer रखना है आपको क्या रखना है integer तो यहां पर date पर कर देती हैं ar यहां पर कर दिन फो यहां पर कर दिते हैं र वी रहा है ने फिर इसके बासे यहांपर से दूसरे का आएगा तो यहां पर aur यहां पर शिओ आइंब्री और यहां पर हमें क्या काधना है integer यहां पर तो फिर यहां साइन्स स्टिय पेजिये यहां पर यहां पर यहां पर करना यहां पर BUT कर दीजिए और यहां पर जो हैं मैं ञाक्डेक है उज्सका होगा इस तरीके से यहां गरले तो लिए करेंगे यहीं यहां पर क्यालकुलेट करने वाले दिक्रत है कि कैल कोलेट अगर करें तो कैसे करें अभी तो फिलाल हमने इसा बना ЛLD तो अब हम इसको क्लोज करेंगे तो यह सेभ करने के लिए बोलेगा इसको करके सेभ करेंगे तो यह तो यहां पर आपको करते हैं तो यह नजर आने लगेगा तो यह देखे यह आपको दीखेगा तो यहाँ पर जाके राइट क्लिक करके आपको क्या करना इडिक टॉप टू हंडेड रोज पर चले जाना है ठेक है और एक चीज़ और ध्यान देनी है कि यहाँ पर इसे हमने प्राइमरी की नहीं बनाया यह जो फिल्ड है इसे हमने प्राइ अब इसको को क्लोज करते हैं इसको क्लोज कर देते हैं तो यह यह से ृप यह पूरा पूरा दिखाईी पड़ने लगे का आती्गे मिस जबकें का नाम है रीते ठीज, ठीक है और इनका मा Northern 78 एक में, 66 एक में और 79 एक में और यहां पर już na 77 है और हिन्दी में 35 तो यहां पर इस तरिके से माक्स की टीडिंग कर सकते हैं यहां पर ड़े हैं और यहां पर रम gwार्शन जोभी इनके है और यहां करते आपको अब देखिए माक्स तो फीड हो गया है लेकिन अब इसमें जैसे माल लिजे कि कोई duplicate value देखते हैं check करते हैं कि अलाव है कि नहीं तो यहां पर अगर मैं one रख देता हूं और यहां पर कोई भी नाम जैसे नाम तो duplicate हो सकता है नाम तो quarantine the data in row 3 was not committed ठीक है और यह देखिए यहां दे रहा है violation of primary key constant यानि यहां पर primary key का violation हो रहा है ठीक है तो इस वजह से यह duplicate value अपना ही लिख सकते तो primary key का यही मतलब है कि आप इसमें duplicate value नहीं दे सकते तो मतलब नहीं दे सकते यहां पर इसे close कर देना है और close करके क्या करना है आपको जैसे ही close करते है तो अब हमें total करना है तो total यहां पर कैसे हो सवाल यह इक है तो यहां पर हमें query बना लेते है तो new query पर click करें गैशन करंगे यहां पर से यह нет यहां पर select command का यूजर करें यह लिखा select और किसको select करना चाहते है तो आप जिनको भी select करना चाहते हैं उनका यहां पे ले सकते हैं जैसे माली जी की यहां पर आए और इडित्र टोंडेज्ट की हमने तो पहले है रोल लंबर लिखा हुआ वैसवे हमें भी लिखना है तो आर ओ डबलल अंडर्सकोर नमबर तो यह हो गया रोल लंबर और रोल लंबर लिखने बाद क्या करना है जैसे रोल लंबर लिखते हैं तो फिर कॉमा देना है कॉमा दे करके क्या करना है देखें दूसरा जो है नेम आप टूडेंट है तो हमें नेम आप टूडेंट ही देना होगा जैसे लिखा गया है तो name of students ही करना होगा, तो name underscore of underscore students कर देते हैं, s-t-u-d-e-n-t-e-s, तो यह हो गया name of students, अब इसको भी ले लिया, हमने फिर comma देंगे, फिर क्या करना है, फिर हमें लेना है computer English science, ठीक है, तो यहाँ पे computer c-o-m-p-u-t-e-r, comma English, e-n-g-l-i-s-h, comma science, science, s-c-i-e-n-c-e science हो गया, फिर comma लगाई ये, और comma लगा करके आपको क्या करना है, यहाँ पर maths करना है, तो maths और फिर हिंदी कर देना है, तो यहाँ पर maths और हिंदी भी कर लेते हैं, m-a-t-e-s-s, maths, हिंदी, h-i-n-d-i, यह हो गया maths और हिंदी भी, ठीक है, अब यहाँ पर comma दे करके, और bracket को open करना है, और इसी को मैं क्या करता हूँ न, copy कर लेता हूँ, क्योंकि इनी सारे subjects को तो add भी करना है हमें, तो यहाँ पर जाके copy करके, और यहाँ पर इसे लेके आते हैं, paste करते हैं, लेकिन यहाँ पर comma हटाना होगा, ठीक है, और इसे एक अलग नाम भी देना होगा, तो यहाँ प्लस का shine लगा देता हूँ, मैं बीच में, देखिए यहाँ पर मैं प्लस का shine लगा रहा हूँ, आप देख सके हैं, और यहाँ पर भी plus का shine लगा हूँगा, और यहाँ पर भी at last, ठीक है, तो यह हो गया, और यह इस तरीके से होने के बाद, फिर इसको close करना है bracket को, और close करके यहाँ पर करना है as the total, टी-ओ-टी-ए-ल, ठीक है, और as the total इसे नाम दे रिया है, और कहां से यह आएगा तो from, हमारे table का क्या नाम है, हमारे table का नाम है, school-tr, तो जो table का नाम है, वो हमें यहाँ पर दे देना है, जैसे दिया गया है, बिल्कुल वैसे ही, ठीक है, तो यह from school-tr आएगा यह, वह तो जो लिखा हुआ वही देना है, और इसको यहाँ से अप चला देना है, तो यह एक्सेक्यूट करेंगे, तो यहाँ पर देखते हैं, यह total भी होता हुआ नजर आ रहा है आपको, ठीक है, यानि हमारा जो query है, वो successfully execute हो गया, और इसी तरीके से आपको काप करना है, ठीक है, और यह Microsoft Access के जैसा ही है, और यह ज़्यादा आपका यूज़ होगा हर जबा, ठीक है, connectivity के लिए आप कहीं जाते हैं, तो वहाँ पर यही software यूज़ होता है, ज़्यादा तर ठीक है, तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए, तो शेयर कीजेगा, और जिन लोग की रिक्वेस्ट पड़ी हुई है, उन लोग के रिक्वेस्ट पर आगे भी वीडियोज आती रहेंगी, ताइम थोड़ा सा नहीं मिल ला है, लेकिन चलिए वीडियोज आती रहेंगी, सब तक लिए keep watching, thank you for watching this video.